हेलो विवर्स मेरा नाम रीना है और मेरे जूटीब चैनल पे आपका स्वागत है तो फ्रेंड्स आज में ये मास्क बनाना बताऊंगी जैसे कि आजकल क्रोना बारिस बहुत पैल रहा है तो आप जब भी बाहर निकलें तो ऐसा कोई मास्क बगारा पहन के ही निकलें जिससे क यह हमारा अपना ही पोटेक्शन होगा मास्क बनाना शुरू करते हैं तो मास्क बनाने के लिए यह मैंने कोटन का एकदम सोफ्ट वाला कपड़ा लिया है तो यह मैंने डबल में काटा है इस कपड़े का मेजरमेंट हमारा यहां से 7 इंच है और इस साड़े 5 इंच है अब इस कपड़े को मैं यहां पे स्टिच करूँगी और इस साड़ स्टिच करूँगी तो अभी मैं सिलाई लगाती है यहां पे यह सिलाई और यह सिलाई अब हमारी लग चुकी है अब इस कपड़े को हम ऐसे सीधा कर लेंगे अब कपड़े को मैंने सीधा कर लिया है अब फि फिर हम दूसरी बार फिर से ऐसे एक को टर्न करेंगे और एक बार फिर से हम ऐसे फोल्ड करते हैं यह मैं कपड़े को फोल्ड कर दिया है दोनों साइड से और यहां पर पिन लगा दी है यहां पर मैं सिलाई लगाँगी दोनों साइड में यह सिलाई मैंने लगा दी है दोनों करेंगे इसको हम यहां पर जॉइन करेंगे तो मैं तो यह Mi अधा हमारा आशे फोल्ड कर देंगे इदर का भी hard कर देंगे ऐसे मैंने फोल्ड कर दिआ है अभी यहां पर हम a I Mage करेंगे अपनी पटी को तो यहां ev a सिलय लगाती हूं यह पट्टी मैने attach कर दी है, यहां पर. दोनों साइड में यह लगा दी है मैने पट्टी. इसके बाद यह मेरे पास elastic है, यहां पर. चट्टा वाला भी मिलता है, यह मैने रौंड वाला लिया है, तो यह measurement में हमारा six inch है, बड़ाजा छोटा आप अपनी मर्जी से कर सकते हैं इस elastic को हम यहाँ पे ऐसे रखेंगे और इस पट्टी को ऐसे fold करके यहाँ पे सिलाई लगाते हैं यह सिलाई मैंने लगा दी है यहाँ पे अब इस जो हमने elastic डाली है इसको हम ऐसे नोट लगा देंगे यहाँ पे यह नोट लगा दी है मैंने अब इस नोट को हम ऐसे यहाँ पे खीच की अंदर को कर लेंगे यह नोट हमारी इसके अंदर आ चुकी है अभी हमारा यह ready हो चुका है एक साइड का दूसरी साइड भी हम ऐसे ही ready करते हैं अब देखें दोनों साइड में ने ये elastic डाल दी है अभी हमारा mask बन गया है अभी जब हम खोल लेंगे ऐसे लगाएंगे तो ये हमारा ऐसे खुल जाएगा ऐसे हम अपने कान में ये पैन लेंगे अभी हमारा ये mask बन के ready हो चुका है तो वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को like करें share करें और subscribe करें चैनल पे ने हैं तो bell button भी दबा दें जिससे की मेरे अगले आने वाले वीडियो के notification आपको easily मिल जाएंगे